आज का जनरेशन भले ही बालों पर तेल ना लगाता हो, बट शैम्पू का यूज़ करना बिल्कुल भी नहीं भूलते। इसलिए आज मैं इस वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक शैम्पू की रेसिपी जिसे आप घर पर बड़े आसानी से बना सकते हैं। क्या हुआ, क्या सोच रहे हैं? यही ना कि जब मार्केट में इतने सारे शैम्पूज मिल जाते हैं तो फिर हम घर पर इतना मेहनत क्यों करें? पहले पहले ये सवाल मेरे मन में भी था। जब कोई हमें कुछ काम करने को कहते हैं तो वो काम करने के पीछे कुछ लॉजिक तो होना चाहिए, है ना? तो जब मैं आपको कह रही हूँ कि घर पर शैम्पू बनाकर यूज़ करें तो इसके पीछे भी कोई लॉजिक होगा। तो चलिए इस बात को थोड़ा सा लॉजिकली समझते हैं। जब हमारी तबीयत खराब होती है तो डॉक्टर हमें क्या सलाह देते हैं कि घर का बना हुआ हेल्दी खाना खाए और बाहर की चीज़ों से दूरी बनाए रखे। क्यों? ताकि हमारी तबीयत में जल्दी सुधार आए। तो सेम चीज़ यहाँ पर भी है, आपके बालों में भी जान होती है। अगर आप बाहर की शैम्पू अपने बालों पर लगाते हैं तो वो आपके बालों को क्लीन करने के साथ-साथ बोनस के तौर पर बालों को ड्राई और डैमेज भी बना देता है। लेकिन जो homemade shampoo है ये आपके बालों को नेचुरली हेल्दी रखता है। और जब बाल हेल्दी रहते हैं ना तो फिर बालों के जो बाकी की प्रॉब्लम्स है वो ऑटोमेटिक कम होने लगते हैं। I hope अब तक तो आप समझ ही गए होंगे कि homemade shampoo हमें क्यों यूज़ करना चाहिए। अब यहाँ तक सुनने के बाद आपके मन में ये बात ज़रूर आ रहा होगा कि तो फिर homemade shampoo का इस्तेमाल क्यों करना है, आजकल तो केमिकल फ्री शैम्पू भी मिल जाते हैं। बिल्कुल मिल जाते हैं, लेकिन वो इतने ज़्यादा महंगे होते हैं कि हर कोई उसे अफोर्ड नहीं कर पाता है। अगर आप उसे अफोर्ड कर पाते हैं, उसमें कंफर्टेबल है, तो फिर आप बेशक उसे ले सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप उसे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो फिर आज का जो homemade shampoo है ना, ये आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। और इस शैम्पू को आप घर पर बहुत ही मिनिमम खर्चे में बना सकते हैं, मतलब इतने कम खर्चे में जितने में आप सोच भी नहीं सकते हैं। और इस शैम्पू को बनाने के लिए बेस के तौर पर हम जिस चीज़ का यूज़ करने वाले हैं वो है रीठा, जिसे अरीठा और इंग्लिश में सोपनट भी कहा जाता है। शैम्पू पर जो झाग आपको नज़र आता है, रीठा भी यहाँ पर एग्जैक्टली सेम काम करेगा, यानी कि शैम्पू पर झाग बनाएगा और बालों को अच्छी तरह से क्लीन करेगा। तो यहाँ पर हम 8 से 10 रीठा ले रहे हैं। अगर आप शैम्पू में ज़्यादा झाग चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। फिर इस रीठे के अंदर के जो बीज है इसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैं इसके अंदर के बीज को निकाल रही हूँ, आप देख सकते हैं। तो ये है रीठे के अंदर की बीज, ये हमें नहीं चाहिए। और इसी तरह से सेम इसी तरह से आपको बाकी का जो रीठा है उसके बीज भी निकाल लेना है। तो मैंने यहाँ पर बाकी के जो रीठा है उसके बीज निकाल लिया है, आप देख ही सकते हैं। अब इस रीठा को एक बड़े साइज़ के बोल में डाल देंगे और उसमें लगभग एक ग्लास जितना पानी डाल देंगे। अगर क्वांटिटी के हिसाब से बात किया जाए तो 300 सौ एम एल जितना पानी यहाँ पर हमने डाल दिया है।
अब इस बोल को एक प्लेट की मदद से ढककर रात भर के लिए इसे भीगने के लिए छोड़ दे। और अगले दिन सुबह उठने के बाद हम निकल पड़ेंगे हमारे शैम्पू के मेन इंग्रेडिएंट्स के खोज में, जो है curry leaves. मेरे घर के पास एक जगह है जहाँ पर मुझे करी पत्ता मिल गया है। अगर आपके घर के पास मिल जाता है तो आप वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो मार्केट में भी ये बहुत ही सस्ते दामों पर मिल जाता है। तो ये जो न्यू फ्रेश ग्रीन कलर के curry leaves है, मैं इसी को लूँगी। और जो डार्क कलर के curry leaves होते हैं, मतलब कि डार्क ग्रीन कलर के, इसे भी आप ले सकते हैं, लेकिन कोशिश करें जो लाइट ग्रीन कलर के एकदम फ्रेश curry leaves आते हैं उसे ही लेने की। तो यहाँ पर कुछ करी पत्ती को मैं तोड़ लूँगी। जो ये फ्रेश न्यू ग्रीन लीव्स है, मैं इसी को ले रही हूँ। तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे तोड़ लिया है। कुछ करी पत्तों को तोड़कर मैं अपने घर ले आई हूँ। अब क्या करना है, इन पत्तियों को एक एक करके तोड़कर अलग करना है। curry leaves बालों के लिए एक ज़बरदस्त इंग्रेडिएंट है। इसमें भरपूर मात्रा में antioxidant, vitamin A, B, C और विटामिन ई पाया जाता है, जो scalp की नमी को बनाए रखता है, dead follicles को हटाता है और scalp को क्लीन रखता है। और जब scalp क्लीन रहता है ना, तो फिर hair growth में मदद मिलती है, hair growth अच्छे से होती है। इसके अलावा इसमें पाया जाता है protein और beta carotene, जो बालों का झड़ना कम करता है, बालों को पतला होने से बचाता है। करी पत्ते में एमिनो एसिड भी पाया जाता है, जो hair follicles को जड़ से मजबूत और हेल्दी बनाने का काम करता है। सारे पत्तियों को हमने तोड़ लिया है। अब इन पत्तियों को एक बोल में डाल देंगे और यहाँ पर मैं लगभग दो मुट्ठी भर curry leaves ले रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा अमाउंट में शैम्पू बनाना है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। फिर इन्हें पानी डालकर अच्छे से धो लेंगी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, इसे अच्छे से ज़रूर करना, क्योंकि अगर करी पत्ते में गंदगी रहेगा, वो अच्छे से नहीं धुलेगा तो फिर आपका जो शैम्पू है ना वो अच्छे से नहीं बनेगा। इसलिए पानी डालकर कम से कम दो से तीन बार अच्छी तरह से धो लीजिए ताकि इसमें कोई भी गंदगी ना रहे। तो मैंने इसे लगभग दो तीन बार अच्छे से धो लिया है। इसके बाद रात को जो रीठा भिगो कर रखा था, इसके ढक्कन को हटाकर देख लेते हैं कि इसका कंडीशन क्या है। तो आप देख ही सकते हैं पानी का जो कलर है वो रीठे के कारण हल्का सा चेंज हो गया है। अब एक पैन ले लेंगे और उसमें पानी समेत रीठा डाल देंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे curry leaves. सारे curry leaves को डाल दीजिए। रीठा और curry leaves दोनों को पैन में डालने के बाद इसमें हम फिर से और आधा ग्लास पानी ऐड करेंगे, मतलब कि लगभग डेढ़ सौ एम एल जितना। फिर इस पैन को गैस पर चढ़ा देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से बॉईल होने देंगे और बीच-बीच में एक चम्मच की मदद से इसे स्टीयर करते रहना है। जब ये अच्छे से बॉईल हो जाए तब फ्लेम को एकदम लो कर देना है और लो फ्लेम पर इसे लगभग आठ से दस मिनट तक पकाना है।
और चम्मच से स्टर करना बिल्कुल भी मत भूलें, बार-बार इसे करते जाए। लो फ्लेम पर 8 से 10 मिनट तक पकाने के बाद जब आपको इस पानी का कलर चेंज होता हुआ दिखे और इसमें झाग बनता दिखे, तब आप समझ जाए कि ये बन चुका है और फिर आपको गैस बंद कर देना है। अब इसे एक बोल में डालकर कुछ देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। अभी भी ये पूरी तरह से शैम्पू के फॉर्म में नहीं बना है। ठंडा होने के बाद रीठा और करी पत्ते दोनों को हाथों से अच्छी तरह मसल ले ताकि इसके सारे गुण पानी में मिल जाए। और ऐसा करने से पहले अपने हाथों को किसी भी साबुन या फिर हैंड वॉश से अच्छी तरह से धो ज़रूर लेना। गंदे हाथों से ऐसा बिल्कुल भी मत करना, नहीं तो ये जो शैम्पू है ये आप पर कोई भी असर नहीं करेगा, ये अच्छे से नहीं बनेगा। तो आप देख ही सकते हैं कि जैसे जैसे मैं इसे मसलती जा रही हूँ, इसका जो झाग है वो बनता जा रहा है। जब इस तरीके से एकदम शैम्पू जैसा झाग आपको देखने को मिल जाए, देख सकते हैं मार्केट वाले जो शैम्पू आते हैं बिल्कुल वैसा ही झाग बन गया है। तब क्या करना है, जो ये करी पत्ते और रीठा है इसे हम निकाल लेंगे। मैं इसे हाथों की मदद से इस तरह से निकाल रही हूँ। अगर आप इसे छन्नी की मदद से छानना चाहते हैं तो आप छान कर भी इसे निकाल सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को निकाल लेने के बाद ये हमारा शैम्पू जो है वो रेडी है। इसमें थोड़ा बहुत करी पत्ता आपको दिख रहा होगा, बट इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जब इसे आप अपने बालों पर लगाएंगे और बालों को धोएंगे तो फिर ये ऑटोमेटिक चला जाएगा। अब इस शैम्पू को मैं एक ग्लास बॉटल में भर लूँगी। आप भी कोशिश करिए कि ग्लास से बने किसी बॉटल या जार का इस्तेमाल करने का, क्योंकि ग्लास के किसी चीज़ में अगर इसे आप स्टोर करते हैं तो ये ज़्यादा दिन के लिए अच्छा रहेगा। शैम्पू को बॉटल में भर लेने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूंगी कुछ ड्रॉप्स एसेंशियल ऑयल। मैंने यहाँ पर लैवेंडर एसेंशियल ऑयल का यूज़ किया है। अगर scalp पर आपके dandruff है तो फिर आप टी ट्री एसेंशियल ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। बट अगर आप सोच रहे हैं कि हमारे पास तो कोई भी एसेंशियल ऑयल नहीं है, तो इसके जगह पर आप एक विटामिन ई कैप्सूल भी डाल सकते हैं। वो आपको इजीली किसी भी केमिस्ट स्टोर में मिल जाएगा। एसेंशियल ऑयल डालने के बाद इस बॉटल के ढक्कन को बंद करके इसे हम फ्रिज में स्टोर कर लेंगे। कितने दिन के लिए स्टोर करना है? इस शैम्पू को आप लगभग 10 से 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और हर हफ्ते 2 या 3 दिन करके लगा सकते हैं। और इस शैम्पू को लगाने से पहले बॉटल को थोड़ा सा शेक ज़रूर कर लेना। इस शैम्पू के बारे में थोड़ी सी बातें मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ, क्योंकि बहुत सारे लोगों के मन में कुछ सवाल होते हैं, उन सवाल के जवाब देना ज़रूरी है, इसलिए मैं बता रही हूँ। बहुत सारे लोग ये सोचते हैं कि ये नेचुरल बेस्ड शैम्पू है इसलिए ये बहुत ज़्यादा झाग नहीं बनाएगा। बिल्कुल सच बात है, ये बहुत ज़्यादा झाग नहीं बनाएगा। जितने शैम्पू आज तक आपने यूज़ किया है उस तरीके का झाग ही नहीं बनाएगा, बट ये बालों को बहुत अच्छे से क्लीन करता है। मतलब नॉर्मल शैम्पू जो झाग वाला शैम्पू होता है उसी तरीके से ये भी बालों को क्लीन करता है, सिर्फ इसका झाग नहीं होता है। और ये एक बहुत बड़ा मिथ है कि जो चीज़ ज़्यादा झाग बनाता है वो अच्छे से ज़्यादा अच्छे से क्लीन करता है। ये एक मिथ है और कुछ नहीं है।
ठीक है, तो ये शैम्पू बहुत ज़्यादा झाग नहीं बनाएगा, बट बालों को क्लीन करेगा। और अगर आपके बाल ऑयली है, अगर आपने ऑयल लगा कर रखा है तो भी ये क्लीन करेगा, बस क्वांटिटी थोड़ी सी ज़्यादा लगेगी, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है। नॉर्मल शैम्पू की तरह इस शैम्पू को आप लगा सकते हैं। कुछ हफ्तों तक इसे यूज़ करते जाए, इसका जो रिजल्ट है ना आप खुद फील कर पाएंगे। और अगर आज का ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें, उन तक भी ये वीडियो पहुंचना चाहिए। और हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये शैम्पू आपको कैसा लगा। घर पर बनाकर ट्राई करें, फिर इसे यूज़ करें, फिर हमें बताएं कि कैसा लगा। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें इसी तरह के और भी नए नए वीडियोस को देखने के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा आपसे मुलाकात होगी एक और नए वीडियो के साथ।